Hello friends, welcome to my channel mobile repair trick. बहुत दिन से हमारे YouTube channel पर कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप hardware की video नहीं डालते हैं, या फिर आपने hardware की क्लासेस स्टार्ट करने के लिए कहा था लेकिन आपने स्टार्ट नहीं करा। तो देखिए, ये video मैं उस पर्पज़ से बना रहा हूँ। आज की इस video में एक अनाउंसमेंट कर रहा हूँ कि जो mobile रिपेयरिंग का कोर्स होता है उसको बिल्कुल डीप लेवल पे, जो आप किसी भी इंस्टीट्यूट में जा कर के चालीस पचास हज़ार रुपये दे कर के भी नहीं सीख पाएंगे, वो चीज़ मैं आपको फ्री में सिखाऊंगा, टोटली फ्री में। और इस video की जो सीरीज़ होगी वो टोटली फोर मंथ की होगी। देखिए, इसमें मैं लेसन का नहीं कह सकता कि इसमें हंड्रेड लेसन होंगे, टू हंड्रेड लेसन होंगे। हो सकता है कि इस सीरीज़ के अंदर फोर हंड्रेड लेसन तक जाए, क्योंकि मैं इस कोर्स को बहुत ही डीप लेवल तक एक एक कंपोनेंट के बारे में भी आपको इतना डिटेल में बताऊंगा कि लाइफ में आपको कभी भी इस फील्ड में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड भी कभी कोई इशू नहीं आएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको अपनी एक छोटी सी शॉर्ट में स्टोरी बताना चाहूँगा, जिस स्टोरी की वजह से मैं इस कोर्स को टोटली फ्री में कराऊंगा। देखिए फ्रेंड्स, जैसे आपने मेरी ईएमएमसी की video को पसंद किया, उस पर अच्छे अच्छे कमेंट्स किए, और मेरी कोशिश थी कि जितनी भी mobile शॉप का काम करने वाले टेक्नीशियंस हैं या mobile रिपेयरिंग की किसी भी शॉप पे या सर्विस सेंटर पर जॉब करते हैं, तो मेरी कोशिश थी कि मेरे ईएमएमसी के लेसन से उनको कुछ सीखने को मिले। जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले ये कोरोना लॉकडाउन लगा था और अभी भी इस कोरोना की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है इस mobile रिपेयरिंग के फील्ड में। तो मेरी साइड से एक कोशिश थी कि मैं जितना इस फील्ड में जानता हूँ, और ख़ासकर ईएमएमसी, क्योंकि आज के टाइम में ईएमएमसी का वर्क ज़्यादा बढ़ गया है, तो मेरी ये कोशिश थी कि मेरे नॉलेज से जितना हो सके, जितना मैं जानता हूँ। देखो, मैं ये नहीं कहता कि मैं बहुत अच्छा हूँ या परफेक्ट हूँ इस लाइन में या मुझसे बड़ा कोई मैकेनिक। देखिए, मैं आज भी सीख रहा हूँ, अभी भी सीखता हूँ, डेली सीखता हूँ, जब तक जिंदा हूँ, जब तक इस फील्ड में, तब तक सीखते ही रहना है, क्योंकि इस चीज़ में हमेशा रोज़ नई चीज़ें आ रही हैं, रोज़ टेक्नोलॉजी तरक्की कर रही है। जब हम आ, जैसे आज हम अभी काम कर रहे हैं या अभी दिन में घर पर हैं या कहीं पर शॉप पर हैं या जो भी हम बिजनेस करते हैं, तो देखिए टेक्नोलॉजी हमेशा आगे बढ़ रही है, कुछ ना कुछ नया रोज़ आ रहा है। इसलिए हर मतलब जैसे इतने हज़ारों ब्रांड हैं, हज़ारों ब्रांड के आ, कुछ ना कुछ मॉडल डेली रिलीज़ होते हैं। जितने भी जो बड़े ब्रांड्स हैं अगर देखा जाए तो रोज़ पाँच से दस मॉडल तो उनके लॉन्च होते ही हैं, किसी न किसी ब्रांड के, किसी न किसी अलग अलग कंपनियों के। तो इस तरह से देखिए टेक्नोलॉजी रोज़ आगे बढ़ रही है, हमें भी रोज़ आगे बढ़ना है। इसलिए मैं भी हमेशा लर्निंग करता हूँ। जितना नॉलेज आप गेन करेंगे आप उतना आगे बढ़ेंगे, आपका नॉलेज जितना बढ़ेगा आपकी इनकम उतनी बढ़ेगी, ये ऐसा मेरा मानना है।
और उसी सोच के साथ में मैं अपने इस YouTube channel पे हमेशा नॉलेजेबल video डालता हूँ ताकि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिले। देखिए पैसा तो हर कोई कमाता है, अपना घर परिवार बच्चे पालने के लिए हर कोई काम करता है, लेकिन मैं अपनी इस फील्ड से बहुत प्यार करता हूँ। अपनी इस फील्ड को जब से मैं इस लाइन मतलब इस mobile रिपेयरिंग की फील्ड में आया हूँ और तब से एक मेरी सोच थी, क्योंकि आज से करीब सोलह सत्रह साल पहले जब मैं इस फील्ड में आया था, बहुत कम एज से मैं इस फील्ड में आया था। और इस फील्ड में देखिए मेरा आने का कोई ऐसा पर्पज़ नहीं था, मैंने कभी सोचा नहीं था कि इस तरह से काम करना है, क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ। और जिस समय मैं इस फील्ड में आना चाहता था, आ, मेरी फैमिली इतनी कैपेबल नहीं थी कि मुझे ये कोर्स करा सके, और मेरी एज भी बहुत कम थी। बहुत कम एज से मेरी इच्छा थी कि मैं इस काम को सीखूंगा और इस काम को करूंगा, पर उस समय आ, हमारे फैमिली की सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं थी कि इस mobile रिपेयरिंग के कोर्स को हम कर सकें। मैंने बहुत ट्राई किया, लेकिन अब एक छोटा जो कम एज के बच्चे होते हैं उनके पास इतना पैसा नहीं होता। देखिए बात उस समय भी सौ दो सौ रुपये की नहीं थी, आ, उस समय ये काम भी सीखने के लिए पाँच से दस हज़ार रुपये की फ़ीस लगती थी, जो कि उस समय मेरी फैमिली कैपेबल नहीं थी उस फ़ीस को देने के लिए भी। तो मैंने खुद ने सोचा कि क्यों ना मैं कहीं पर जॉब करके इस काम को सीखूँ। तो मैंने इस mobile रिपेयरिंग के काम को सीखने के लिए बहुत ट्राई किया, लेकिन कोई भी कभी भी फ्री में नहीं सिखाता है। मैंने बहुत ट्राई किया, लेकिन ऐसा कोई पर्सन या ऐसा ऐसा कोई इंस्टीट्यूट या ऐसा कोई बंदा कभी आपको नहीं मिलेगा जो ये कोर्स आपको फ्री में सिखाए। चाहे आपके अंदर कितनी भी अच्छी स्किल हो, उसको सीखने की समझने की पोटेंशियल हो आप उस चीज़ को करने के लिए, या आप बहुत मेहनती हो, तो भी कभी भी उस चीज़ की कदर नहीं होती है। इस चीज़ को मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ और इस video को देखने वाले बहुत से मैकेनिक ऐसे भी होंगे जो इस सिचुएशन से निकले होंगे। लेकिन जब मैं सिचुएशन से निकल रहा था, जैसे करीब करीब 2003-2004 के समथिंग, मैं एक mobile शॉप पर काम करता था, जॉब करता था वहाँ पर। वहाँ पर साइबर भी था और mobile शॉप भी था, दोनों साथ में मर्ज थे। एक साइड पर साइबर था, एक साइड पे थोड़ा सा mobile रिपेयरिंग का काम होता था। उस समय क्योंकि mobile रिपेयरिंग की मतलब mobile की लाइन की स्टार्टिंग ही हुई थी उस समय, जब नोकिया के फ़ोन की स्टार्टिंग हुई थी, और उससे पहले एरिक्सन और इस तरह के कुछ फ़ोन चला करते थे, तो जो जिनमें एरियल आता था, एंटीना आता था, कुछ लोग उसको चप्पल mobile बोलते हैं, हालांकि वो एरियल वाले फ़ोन होते थे। तो उस समय जब मैं इस फील्ड में आना चाहता था तो जैसा कि मैंने बताया, मैं एक साइबर पे जॉब करता था और आप सबको मैं बताऊँ, मेरी सैलरी वहाँ पर थी आठ सौ रुपये पर मंथ। और मेरा काम वहाँ पर होता था डाउनलोडिंग करना, क्योंकि उस समय स्टार्टिंग ही हुई थी फ़ोन की, तो उस समय कुछ मीडी टोन इस तरह की कुछ टोन डला करती थी। फिर कुछ समय बाद रिलायंस के फ़ोन आए रिम वाले, उसके बाद में फिर धीरे धीरे जब नोकिया की स्टार्टिंग हुई तब धीरे धीरे थोड़ा सा डाउनलोडिंग का जो काम स्टार्ट हो चुका था। तो उस समय जस्ट मैं डाउनलोडिंग करता था और जिनके यहाँ पर मैं जॉब करता था उन्होंने कभी मुझे कुछ सिखाया नहीं, मतलब क्योंकि वो भी रिपेयरिंग कहीं से सीख करके आए थे। तो वो मैं वहाँ पर एज अ वर्कर काम करता था, कभी भी मुझे वहाँ पर सिखाया कुछ नहीं गया, सिखाने के नाम पर मुझे वहाँ पर ज्वाइन कराया गया था। लेकिन देखिए मैं कभी भी उस चीज़ के लिए मैंने बुरा नहीं माना उस चीज़ के लिए कभी भी, क्योंकि वहाँ से मैंने जो भी कुछ सीखा आ, बहुत आज मेरी लाइफ में काम आता है। तो इसलिए मैं कभी भी उनको इस चीज़ के लिए गलत नहीं बोलता। आज भी मैं उनसे मिलता हूँ तो रिस्पेक्ट दे करके बात करता हूँ, क्योंकि वो एक टाइम था मेरी लाइफ का स्टार्टिंग का। तो जब मैं वहाँ पर जॉब करता था, मेरी सैलरी जो थी मात्र आठ सौ रुपये महीना थी, eight hundred rupees per month मेरी सैलरी थी, जिसमें मुझे उनको फ़ोन खोल के देना, फ़ोन पैक करना और किसी किसी हैंडसेट में डाउनलोडिंग करना। आ, उस समय जब एसडी कार्ड की स्टार्टिंग हुई थी, बड़े बड़े से कार्ड आते थे इस टाइप से, चौंसठ एम बी, एक सौ अट्ठाईस एम बी इस तरह के, तो उसमें डाउनलोडिंग करने का मेरा काम होता था। जब रिसेंटली नोकिया छाछठ सौ छिहत्तर दस इस तरह के फ़ोन आए थे, जब स्मार्ट मूवी और इस तरह की क्लिप से डाउनलोडिंग किया करते थे, उस समय धीरे धीरे मैं करीब करीब दो साल तक मैं डाउनलोडिंग का काम करता था। दो साल पूरे होने तक भी मेरी जो सैलरी थी वो आठ सौ रुपये पर मंथ ही थी और दो साल तक मैंने ऐसे ही काम किया कि लेकिन मुझे सीखना था, बस मैं इस सोच के साथ वहाँ पर काम करता था कि मुझे कुछ सीखना है। उस समय मैं मोबाइल रिपेयरिंग तो नहीं सीख पाया था, लेकिन डाउनलोडिंग का मैं करते करते, क्योंकि वहाँ पर साइबर भी था, तो वो वहाँ जहाँ पर मैं जॉब करता था वो साइबर और मोबाइल शॉप दोनों था, तो उस वजह से मैं वहाँ पर कंप्यूटर मुझे दिखते रहते थे, मतलब कंप्यूटर को मैं वहाँ पर चलाता रहता था और उसी के थ्रू मैंने डाउनलोडिंग के ऊपर अपना हाथ जमाया। और जिस शॉप पर मैं जॉब करता था वहाँ पर आसपास के एरिया में और भी बहुत सारी मोबाइल शॉप थी और मैं उन फ़ोन में भी डाउनलोड कर देता था जहाँ पर बाकी लोग मना कर देते थे। तो वो जो मेरा दो साल का एक्सपीरियंस था लाइफ का स्टार्टिंग का, उससे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। और जैसा कि मैंने बताया कि मैं ऐसे फ़ोन में भी डाउनलोडिंग कर देता था जिसमें सब मना कर देते थे कि इस फ़ोन में डाउनलोडिंग नहीं होता था। तो वो मेरे स्टार्टिंग के दो साल जो थे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे और वो मेरा बेस था इस मोबाइल रिपेयरिंग के फील्ड में आने का। जिसके बाद में मैंने इस लाइन में सेल्फ स्टडी से स्टार्ट किया, मतलब मैंने जो भी कुछ सीखा खुद से सीखा। देखिए उसके बाद में मैंने बहुत सारी अलग अलग शॉप पे पार्ट टाइम जॉब भी किया, कहीं पे दो महीने, कहीं पे छः महीने, कहीं पे साल भर। इस तरह से मैंने करीब करीब तीन से चार साल, पाँच साल मैंने अलग अलग मोबाइल शॉप में जॉब की है। लेकिन कभी भी, जैसा कि मैंने बताया, फ्री में कभी कोई नहीं सिखाता। तो उस समय जब मैं अपनी लाइफ के स्ट्रगल टाइम पीरियड से निकल रहा था, उस समय मैंने ये सोचा था कि जिस दिन मैं मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखूंगा उस दिन कभी भी कोई मेरे पास ऐसा बंदा आएगा जिसके पास रिपेयरिंग सीखने के लिए पैसे नहीं होंगे, मैं उसको ज़रूर सिखाऊंगा। इस सोच के साथ कि मुझे अपना जो पहले का स्ट्रगल किया हुआ टाइम था वो बहुत अच्छे से याद था कि कभी भी आप कितने भी मेहनती हो, कितने भी ईमानदार हो, लेकिन हमेशा आपकी कोई मदद नहीं करेगा, मतलब नहीं कोई मदद नहीं करता। बस इसी सोच के साथ मैंने एक लाइफ में एक रूल बनाया मेरा कि हर साल हर साल मैं 10 स्टूडेंट को फ्री में ट्रेन करता हूँ। और ये चीज़ मैंने अपनी लाइफ में 2011 से जो है शुरू की है और अभी तक मैं 2020 तक मैं 100 लड़कों को फ्री में मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स सिखा चुका हूँ। देखिए, मैं सबके लिए ये काम नहीं करता हूँ, क्योंकि जब मुझे ऐसा कोई इंसान दिख जाता है जो कुछ सीखना चाहता है लेकिन उसकी कुछ परिस्थितियाँ या कुछ भी पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से वो नहीं सीख पाता, तब मैं उस बंदे को ट्रेन करता हूँ। देखिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर कोई इस तरह के लिए मुझे फ़ोन कॉल या मैसेज या व्हाट्सएप पर करे कि मुझे फ्री में सिखाइए या पर्सनली आके जो भी पर्सनली जानते हैं, ऐसा कभी भी नहीं। जब मुझे ऐसा लगता है कि इस पर्सन को सिखाना चाहिए उसको ही मैं ट्रेन करता हूँ। लेकिन देखिए, अब ये तो मेरी उस समय की छोटी सोच थी, क्योंकि छोटी सोच मतलब ये कि उस समय तक मेरा बिजनेस भी छोटा था। मैं मैंने जैसे कि बताया अलग अलग शॉप पर काम करता था, फिर मैंने खुद की शॉप खोली, ऐसे धीरे धीरे करके मैंने अपने इस मोबाइल रिपेयरिंग के फील्ड में अपना जो है काम शुरू किया। फिर मैंने खुद की शॉप की, मैंने उसके बाद में धीरे धीरे मेरे यहाँ पर एक बंदे काम करते थे, दो बंदे काम करते थे। तो आज भी मुझे वो टाइम बहुत अच्छे से याद है कि जिस समय मैं आठ सौ रुपये महीने में किसी शॉप पर काम करता था एक छोटे से वर्कर के उसमें, लेकिन आज मेरे पास कम से कम दस से बारह बंदे मेरे लिए काम करते हैं। और इसके अलावा जो हमारी online हम लोग जो क्लासेस लेते हैं, सपोर्ट करते हैं, इसको लेकर के और बहुत सारे लोग मुझसे जुड़े हुए हैं जो मुझसे सीखते भी हैं, उनसे मैं भी सीखता हूँ। ऐसी बात नहीं है कि मैं सिखाता हूँ, मैं उनसे भी सीखता हूँ, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो एक्सपीरियंस से आती है इस फील्ड में, और उसके लिए कभी भी ज़रूरी नहीं कि आप किसी इंस्टीट्यूट पर जाएँ या वहाँ से सीखें। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको एक मेरी छोटी सी शॉर्ट में स्टोरी बताई, जिसमें मैंने बताया कि एक समय में मैंने बहुत कोशिश करी लेकिन मैं उस कोर्स को सीख नहीं पाया, लेकिन मैंने सेल्फ स्टडी से 2003-4 से जब मैं इस फील्ड में था तब से मैंने जो भी कुछ सीखा, और अभी भी इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब से ही मैंने 2011 से मैं साल में 10 लड़कों को फ्री में कोर्सेज सिखाता हूँ और 2020 तक मैं करीब करीब 100 लड़कों को सिखा चुका हूँ फ्री में, और आज वो अपने अपने फील्ड में स्टेबल हैं और अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं और अपनी जो लाइफ है उसको बहुत अच्छे से जी रहे हैं। देखिए, पैसा कमाने के लिए तो हर कोई होता है, पैसा कमाते हैं अपना घर परिवार पालना, लेकिन मैं इस अपनी मोबाइल रिपेयरिंग की फील्ड से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता हूँ और मतलब इसी चीज़ को, मतलब इस फील्ड को, ये मेरा पैशन है मोबाइल रिपेयरिंग का, मैं हर चीज़ सीखता हूँ हमेशा। तो अब मैं आपको इस अपने कोर्स के कंटेंट के बारे में बताऊंगा कि आखिरकार इस मेरे कोर्स के कंटेंट में क्या क्या है। हमारे इस youtube channel के ऊपर जो हम इस hardware की क्लासेस स्टार्ट जो कर रहे हैं, तो इसके लेसन्स कितने भी हो सकते हैं, हो सकता है hundred lesson, two hundred, three hundred, four hundred या फाइव हंड्रेड लेसन्स भी हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको इस चीज़ की श्योरिटी देता हूँ कि हर एक video से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। video चाहे पाँच मिनट का हो, दस मिनट का हो या एक मिनट का क्यों ना हो, लेकिन उस एक मिनट की video में भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। उस video को देखने के बाद आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि हमने एक मिनट या दो मिनट वेस्ट करा। मैं कभी भी किसी का टाइम वेस्ट नहीं करता, मैं खुद भी अपना टाइम भी कभी वेस्ट नहीं करता, ना अपनी वजह से किसी और का टाइम कभी वेस्ट करता हूँ, क्योंकि टाइम की बहुत वैल्यू है। आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर देखेंगे तो वहाँ पर स्टेटस पे भी लिखा हुआ है, मतलब जो टैगलाइन होती है वहाँ पर भी लिखा है success is a journey of hard work. और उसके अलावा एक और चीज़ लिखी है, टाइम is money. ये दो चीज़ मेरे उस टैगलाइन पर हमेशा लिखी हुई थी, टाइम is money और success is a journey of hard work. आपने अभी तक बहुत सारे यूट्यूब पर भी या कहीं पर भी video देखे होंगे कि हम पचास हज़ार का कोर्स इतने कम में करा रहे हैं या इतने हज़ार का कोर्स इतने कम में करा रहे हैं। और हमारे भी online क्लासेस एम के चलते हैं, जो हमारे इंस्टीट्यूट पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का होता था, हमने online में टेन थाउजेंड में किया। लेकिन अब इस चैनल पर मैं hardware की online क्लासेस स्टार्ट करूंगा, जिसके अंदर ये लेसन्स हो सकता है कि हंड्रेड लेसन्स हो, टू हंड्रेड हो, इसका ऐसा भी कोई फिक्स नहीं है। लेकिन इसके अंदर ये ज़रूर है कि आपको नॉलेज पूरा मिलेगा और जो जो चीज़ें इसके अंदर बच जाएगी उसको भी हम आगे तक कवर करेंगे। इसलिए मैं इसमें ये फिक्स नहीं कहता कि टोटल लेसन्स कितने होंगे। देखिए, मेरी पूरी कोशिश है कि इसमें 500 के ऊपर लेसन्स होंगे, क्योंकि देखिए mobile रिपेयरिंग का जो कोर्स होता है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस और माइक्रो लेवल पर होता है। इसमें हमें हर एक कंपोनेंट के बारे में जानना होगा, हर एक जो आईसी सर्किट होता है सबके बारे में जानना होगा, तभी हम एक अच्छे मैकेनिक बन पाएंगे। और देखिए, जैसा कि मैंने अभी आपको कहा कि बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं या online कोर्सेज़ करने वाले हैं जो बताते हैं कि पचास हज़ार का कोर्स पाँच हज़ार में या फिर लाख रुपए का कोर्स दस हज़ार में या बीस हज़ार में। देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मैं इस मेरे YouTube चैनल के ऊपर hardware के जो क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ, और इस बात की मैं श्योरिटी देता हूँ कि आप किसी भी इंस्टीट्यूट में जा कर के अगर चालीस पचास हज़ार के कोर्स भी करेंगे वहाँ पर भी आपको ये नॉलेज नहीं मिलेगा जो मैं ये आपको फ्री में देने वाला हूँ। रही बात मेरी फ़ीस की, तो आपके लिए कोई फ़ीस नहीं देना है मुझे, इस चीज़ के लिए मैं आपसे कोई फ़ीस नहीं ले रहा हूँ। लेकिन एक चीज़ है, जैसे कि मैं पहले हर एक साल के अंदर दस स्टूडेंट को फ्री में सिखाता था और मैंने 2011 से लेकर 2020 तक मैं 100 स्टूडेंट को फ्री में सिखाया। और अब मैं ये चाहता हूँ कि मेरे इस YouTube चैनल से वो साल के 10 नहीं, साल के दस हज़ार हों। और इस YouTube चैनल के ऊपर मैं, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, जो नहीं भी किए हैं, और इस चैनल पर आकर के वीडियो देखें और सीखें, ये मैं चाहता हूँ। मुझे इस चीज़ का बिल्कुल भी ऐसा कोई लालच नहीं कि आप मेरे चैनल को शेयर करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि मेरे चैनल पे कोई भी अगर गलत कमेंट्स या कोई बिना मतलब की बातें करेगा, उसके कमेंट डिलीट करने के साथ साथ मैं उसको परमानेंटली ब्लॉक भी करूँगा मेरे youtube channel पे व्यू करने के लिए। देखिए, ये जो मेरा hardware training के जो कोर्सेस मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ये टोटली फ्री हैं। इसमें आप सब कुछ फ्री में सीखेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं, जैसे कि अगर मैंने आपको कोई नॉलेज दिया, कोई वैल्यू दिया, तो मैं इस चीज़ के लिए आपसे फ़ीस बिल्कुल भी नहीं मांग रहा हूँ, ये टोटली फ्री है। आप इस YouTube channel पर आइए, ये आपका अपना चैनल है, इस पर नॉलेज को गेन कीजिए। आपसे इस चीज़ के लिए हम कोई पैसा नहीं मांगेंगे। लेकिन आप चाहते हैं जैसे कि हम, हमारी वीडियो अच्छी है और हम इसको और अच्छे से कर सकें और भी लोगों तक हम नॉलेज को पहुँचा सकें, तो उस चीज़ के लिए आ, मैं एक चीज़ आपको कहना चाहूँगा कि वाकई में अगर आपको मेरे चैनल से कुछ सीखने को मिला और अगर आप मुझे एज अ फीस कुछ देना चाहते हैं, मैं आपसे मांग नहीं रहा कुछ भी कि आप मुझे फ़ीस दीजिए, लेकिन मेरे जो वेबसाइट है G S M clinic dot com और mobile repair trick dot com, इसके ऊपर कॉन्टैक्ट अस का एक जो टैब होता है, जहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का, जिससे आप, जिसके थ्रू आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, पेज बना हुआ होता है, हर वेबसाइट पे कॉन्टैक्ट अस का पेज होता है। वहीं पर मैं एक डोनेशन का बटन लगा रहा हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने मेरी वीडियो से कुछ सीखा या कुछ नॉलेज लिया, तो एक रुपये, एक रुपये से लेकर के आपकी स्वेच्छा, मतलब आपकी जितनी मर्जी, उतने पैसे आप उसमें डोनेट कर सकते हैं, ताकि जो हम किसी की मदद करने की एक सोच के साथ जो काम करते हैं, फ्री में नॉलेज देने की, तो उसमें हम इसको और भी अच्छे से कर सकेंगे और भी ज़्यादातर लोगों के पास तक हम अपना नॉलेज पहुंचा सकेंगे आपकी दिए हुए सपोर्ट मनी से। तो उस मनी से हम कोशिश करेंगे कि जितना हो सके उतना ज़्यादा लोगों तक हम पहुंचा सकें। जितने चाहें उतने उसके ऊपर डोनेट कर सकते हैं। मैं आपसे कभी नहीं मांगूंगा, आप नहीं भी देंगे मैं तो भी किसी से नहीं मांगूंगा। मैं ये यूट्यूब पे जो वीडियो बना रहा हूँ, ये फ्री में जो ये hardware की वीडियो बना रहा हूँ, मैं इसको कोई पैसे के नॉलेज से नहीं मतलब पर्पज़ से नहीं बना रहा हूँ, मैं इसको अपनी मर्जी से बनाता हूँ ताकि मेरे वीडियो से आप सीख सकें और जितने भी जो mobile शॉप चलाने वाले ऑनर हैं मेरी वीडियो से सीखें, काम करें, अपनी इनकम को बढ़ाएँ। और देखिए, जैसे कि हमारे देश के प्रधानमंत्री भी बोलते हैं कि make in India, skill India, India development के लिए बहुत सारी बात बातें करते हैं। तो ये भी मेरी तरह से, मेरी तरफ से एक छोटी सी कोशिश है जिसके थ्रू मैं अपने नॉलेज से, देखिए जितना मैं नॉलेज रखता हूँ इस फील्ड का, उतना मैं नॉलेज आप लोगों को शेयर करूँगा। और अब इस video में मैं आपको अपने कोर्स के कंटेंट के बारे में बताऊंगा कि मेरे इस कोर्स के कंटेंट में क्या-क्या होगा। सबसे ज़रूरी बात जो देखिए, मेरा जो ये hardware का कोर्स होगा, इसके अंदर जैसा कि मैंने बताया video की कोई सीरीज़ फिक्स नहीं है कि इसमें 100-200 होंगे, 500 भी हो सकते हैं। जहाँ तक मैं बताऊंगा इसमें 500 के 500 से ऊपर video के लेसन्स, मतलब 500 से ज़्यादा लेसन्स मैं इस video में बनाऊंगा। और देखिए इसके अंदर सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा Basic Electronics से। Basic Electronics के जैसे हम हमारे इंस्टीट्यूट पर अगर किसी की क्लासेस जो लेते हैं हमारे इंस्टीट्यूट पर आकर के, तो उसमें हम बेसिक इलेक्ट्रॉनिक पूरे टू मंथ का होता है, जिसमें हम इलेक्ट्रॉनिक के पूरे कंपोनेंट जैसे resistance, capacitor, fuse, coil, transistor, इन सभी के बारे में आपको पूरा डिटेल में बताते हैं। और एक एक कंपोनेंट में जैसे रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस हमारे यहाँ पे करीब करीब रेजिस्टेंस की जो हम क्लासेस लेते हैं दो दिन से पाँच दिन से लेकर के सात दिन तक की होती है, मतलब दो दिन से सात दिन तक की होती है। क्योंकि देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स mobile जो हमारा होता है ये इलेक्ट्रॉनिक का बेस्ड है, मतलब ये इलेक्ट्रॉनिक एक गैजेट है, तो जिसके लिए हमें इन सभी को जानना होगा। और इलेक्ट्रॉनिक्स में रेजिस्टेंस, कैपेसिटर, फ्यूज, कॉइल, ये सब चीज़ें जो हैं ये कॉमन होती हैं, चाहे mobile हो, लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो या और कोई इलेक्ट्रॉनिक के गैजेट्स या पेरिफेरल्स हो, इन सभी के अंदर ये कंपोनेंट्स होते हैं। तो इसलिए हमारा जो स्टार्टिंग का जो टू मंथ्स होंगे वो पूरा Basic Electronics के ऊपर होगा। इसके बाद में देखिए mobile के अलग अलग सेक्शन, जैसे network section, power section, memory section, तो एक एक करके हर सेक्शन को बताऊंगा। जैसे नेटवर्क सेक्शन के अंदर हमारा नेटवर्क सेक्शन होता है, उसके अंदर two G section, three G section, four G section, five G section, उसके बाद में वाईफाई, इंफ्रारेड, इंफ्रारेड हालांकि ख़त्म हो चुका है लेकिन मैं उसमें इस चीज़ को भी समझाऊंगा। इंफ्रारेड, ब्लूटूथ, वाईफाई, ये जितने भी जो होते हैं इन सब के बारे में भी आपको बताऊंगा एक एक करके कि वाईफाई कैसे काम करता है, वाईफाई का सेक्शन कैसे काम करता है, ब्लूटूथ, ब्लूटूथ सेक्शन कैसे वर्क करता है, हर चीज़ के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। उसके बाद पावर आईसी, और पावर आईसी से रिलेटेड जैसे audio IC, ringer IC, charging IC, power किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होता है फ़ोन के अंदर, ये सब चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इसके में। और देखिए इसके अलावा जितने भी जो कंपोनेंट्स मदरबोर्ड से कनेक्टेड होते हैं, जैसे कि mic, speaker, ringer, LCD, combo, या फिर और भी जितनी चीज़ें एसडी कार्ड या जो भी हम अलग से कनेक्ट करते हैं उस मदरबोर्ड के ऊपर, उन चीज़ों के ऊपर भी डिटेल में बताऊंगा। जैसे कि देखिए माइक, स्पीकर जो होते हैं ये बोर्ड पर कनेक्टेड होते हैं, कुछ बोर्ड के ऊपर लगे हुए होते हैं, कुछ बोर्ड पर अलग से कनेक्टेड होते हैं। और उसके अलावा जैसे हैंड फ्री सॉकेट, अब हैंड फ्री सॉकेट कैसे वर्क करता है, हैंड फ्री सॉकेट के पीछे क्या लॉ होता है, किस तरह से काम करता है, इसके बारे में भी हम पूरा डिटेल में बताएंगे। उसके बाद में mobile रिपेयरिंग के hardware की फील्ड में कितने आपको टूल्स यूज़ करने हैं, कौन से टूल अच्छे होते हैं, कौन से, और उसमें खासकर जितने भी ऐसे टूल जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए टूल तो हज़ारों आते हैं, आप ऐसे सब खरीदेंगे तो आपके पास लाखों रुपया भी कम पड़ जाएगा, लेकिन हम हमारे इस कोर्सेज में आपको ये भी बताएंगे कि आपको कितने टूल्स की नीड है। मतलब देखिए मैं पैसा वेस्ट करने वाली किसी भी चीज़ के बारे में नहीं बताऊंगा। जिसकी आपको नीड है, मतलब जो बहुत ज़रूरी है और जिसके बिना आपका काम नहीं हो सकता, उन टूल्स के ऊपर भी बात करूंगा और उन टूल को सही यूज़ कि किस तरह से आप इन टूल का सही यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में भी डिटेल में बताऊंगा। और जैसे कि माइक्रो जंपरिंग होती है वो भी सब बताऊंगा, यूवी मास्किंग करना वो भी बताऊंगा, बीजीए की क्या स्किल होती है और किस तरह से उन्हें किया जाता है, डैमेज हुए ट्रैक को किस तरह से रिकवर किया जाता है, पीसीबी पे किस तरह से किया जाता है, आईसी पे किस तरह से किया जाता है, ये सब आपको हम हमारे इस कोर्स में डिटेल में बताएंगे। उसके अलावा देखिए कि हम किसी भी आईसी की टेस्टिंग किस तरह से करेंगे, किसी भी फॉल्ट की फाइंडिंग किस तरह से करेंगे, पावर सप्लाई किस तरह से टेस्ट करेंगे, बैटरी बूस्टअप और ऐसे इस तरह के इस फील्ड से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके लिए शायद किसी भी इंसान की लाइफ कम पड़ जाए, लेकिन वो कोर्स कभी भी ख़त्म नहीं होगा, वो कोर्स का कंटेंट, उसका सिलेबस कभी भी ख़त्म नहीं होगा। तो मेरी ये कोशिश रहेगी, जैसा कि मैंने बताया, मेरा मेरे साइड से मैं इतनी कोशिश करूंगा कि इसके 500 लेसन कंप्लीट करूंगा hardware के, और इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको हर चीज़ सिखाऊंगा। और इस बात की मैं श्योरिटी देता हूं कि आज से पहले यूट्यूब पर कभी भी किसी ने इस तरह के वीडियो नहीं डाले होंगे, इस तरह का कंटेंट मैं आपको बना करके दूंगा। और लास्ट में एक और बात कहूँगा कि बहुत से लोग, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि कहते हैं कि मैं hardware की वीडियो नहीं डालता, तो देखिए उसके पीछे एक रीज़न ये भी है कि मैं जितनी भी ईएमएमसी के लेसन जो बनाता हूँ उसके अंदर किसी भी प्रोडक्ट या बॉक्स की इमेज को छोड़ करके मैं जितने भी ग्राफिक यूज़ करता हूँ वो ग्राफिक मैं खुद बनाता हूँ, फोटोशॉप में डिज़ाइन करता हूँ, जिसको डिज़ाइन करने में कभी कभार एक एक ग्राफिक को बनाने में हफ्तों का टाइम लग जाता है, सात दिन, आठ दिन, दस दिन तक लग जाते हैं। इस वजह से मेरी वीडियो कभी कभार डिले होती है। लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कि मेरे वीडियो के अंदर पूरा कंटेंट जो होता है मैं खुद से क्रिएट करता हूँ, इस वजह से मुझे टाइम लगता है वीडियो बनाने में। और जैसे कि मैं ईएमएमसी और सॉफ्टवेयर की जो वीडियो बनाता हूँ तो मुझे hardware की वीडियो बनाने के लिए टाइम नहीं मिलता। देखिए hardware की वीडियो बनाने में टाइम ज़्यादा लगता है कंपैरिजन टू सॉफ्टवेयर वीडियो, क्योंकि सॉफ्टवेयर में क्या होता है कि हम किसी भी फ़ोन को खोलते हैं और उसको कनेक्ट करते हैं यूएसबी के थ्रू या आईएसपी के थ्रू, और हम जो कंप्यूटर के ऊपर रिपेयरिंग जो करते हैं तो उसमें क्या होता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी होती है और थोड़ा सा हम कैमरा लगा करके भी जो अलग से रिकॉर्डिंग करते हैं तो वो वीडियो जल्दी प्रोड्यूस हो जाता है और एडिटिंग भी ज़्यादा कुछ उसके अंदर नहीं, मतलब क्रॉप वगैरह भी ज़्यादा नहीं करना होता है। लेकिन hardware की वीडियो के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है, बहुत सी बार कभी कभार क्या होता है रिपीट करना पड़ता है, कुछ जंपरिंग कर रहे हैं, माइक्रो जंपरिंग कर रहे हैं, रीबॉलिंग कर रहे हैं, फिर उसके बाद प्रोग्रामिंग भी कर रहे हैं, तो उसमें क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, इस वजह से मैंने अपने चैनल पर अभी तक hardware के वीडियो नहीं डाले थे। लेकिन जितना मैं hardware का नॉलेज रखता हूँ आपको कुछ ना कुछ उसके अंदर मैं यूनिक नॉलेज इस कंटेंट के अंदर दूंगा। देखिए मेरे कोर्स के कंटेंट में बहुत कुछ है, इस वीडियो में मैं इतना कवर नहीं कर सकता हूँ, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि इस बात की श्योरिटी रहेगी कि मेरे इस कोर्स के अंदर आपको जो भी कुछ सीखने को मिलेगा आज से पहले आपने यूट्यूब पर या किसी इंस्टीट्यूट पर नहीं सीखा होगा। देखिए मैं ये नहीं कहता कि मैं सबसे ज़्यादा नॉलेज रखता हूँ या मुझसे बेस्ट कोई नहीं, ऐसा मैं नहीं कहता। मैं आज भी सीख रहा हूँ, मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ, क्योंकि मैं भी video के स्टार्टिंग में ही मैंने कहा था कि टेक्नोलॉजी रोज़ आगे बढ़ रही है। हम सो करके उठते हैं, हमारे नींद से जागने तक भी इस टेक्नोलॉजी में बहुत कुछ चेंजेस आ जाते हैं, बहुत कुछ नई चीज़ आ जाती है। तो सीखना ज़िंदगी का नाम है और इस फील्ड में तो कभी भी कोई परफेक्ट नहीं हो सकता। पर यह मेरे साइड से एक कोशिश है कि मेरे इस फील्ड में mobile रिपेयरिंग का काम करने वाले जितने भी शॉपकीपर्स हैं या सर्विस सेंटर वाले हैं, वो सभी मेरे भाई हैं और जितना हो सकेगा मैं उन लोग को सिखाने की, अपने नॉलेज को शेयर करके उनको सिखाने की कोशिश करूँगा। और देखिए फ्रेंड्स, एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं कहना चाहूँगा कि मेरे इस hardware सीरीज़ से रिलेटेड आपको अगर कोई भी इशू आता है तो उसके लिए आप video पे कमेंट कीजिए, मैं बिल्कुल उसका रिप्लाई करूँगा। हर कमेंट का रिप्लाई होगा, इस बात की गारंटी है। लेकिन कोई भी मुझे पर्सनली व्हाट्सएप पर मैसेज करके या कॉल करके सपोर्ट लेने की कोशिश ना करें। उस चीज़ के लिए मैं आपसे बिल्कुल हाथ जोड़ के माफ़ी चाहूँगा कि इस चीज़ के लिए मैं आपको पर्सनली सपोर्ट नहीं कर सकता। क्योंकि देखिए, मैं सुबह online क्लासेस लेता हूँ, सुबह मेरा साढ़े सात से साढ़े ग्यारह तक का online क्लासेस का टाइम होता है। उसके बाद मैं बारह से छः मैं अपने शॉप पर और सेंटर पर रहता हूँ, जहाँ पर मेरे जैसे जो शॉप के पे जो कस्टमर वगैरह आते हैं और हमारी टीम उन लोग का जो काम करती है, तो मैं बारह से छः वहाँ पर रहता हूँ। इसके बाद में मेरी जो online वेबसाइट वगैरह का जो काम है उसके लिए मैं इवनिंग में सेवन पी एम से लेकर के नाइन पी एम तक काम करता हूँ। तो इस वजह से मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं पर्सनली किसी को सपोर्ट कर सकूँ। और सपोर्ट के लिए हमारा व्हाट्सअप पेड ग्रुप है, जहाँ पर हमारे पाँच एडमिन्स अवेलेबल होते हैं सपोर्ट के लिए। और उस ग्रुप को पहले हम सबको ज्वाइनिंग के लिए एक हज़ार रुपये फ़ीस लेते थे, लेकिन अब हमने उस ग्रुप की ज्वाइनिंग बंद कर दी है। क्योंकि देखिए, हमारा स्टूडेंट के ऊपर भी फोकस रहना बहुत ज़रूरी है, जिन लोगों ने हमें पे किया सीखने के लिए, तो हमारा फोकस उनके ऊपर ज़्यादा रहता है और वो डिस्टर्ब ना हो, इस वजह से हमने उसके ऊपर ज्वाइनिंग बंद कर दी है। तो प्लीज़ अगर आपको किसी भी तरह से कोई बात पूछना है, जानना है hardware से रिलेटेड video, जैसे अगर आप hardware के बारे में जानना चाहते हैं तो hardware से रिलेटेड video के ऊपर कमेंट कीजिए, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर कमेंट कीजिए, आपको बिल्कुल हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं रिप्लाई करूँगा। देखिए, YouTube के हर कमेंट्स का मैं जवाब देता हूं, तो इसलिए जब भी कभी ऐसा हो आपको कुछ ज़रूरत पड़ती है, कुछ पूछना है, तो आप मेरे वो YouTube के video पर कमेंट कीजिए, हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लेकिन प्लीज़ व्हाट्सएप पर पर्सनली सपोर्ट के लिए आप मैसेज बिल्कुल भी ना करें। अगर कोई इस तरह की हरकत बार बार करेगा तो मैं उसको व्हाट्सएप पर ब्लॉक कर दूंगा, और अगर कॉल करता है तो कॉल पर ब्लॉक कर दूंगा। तो आपको अगर किसी भी तरह की मदद चाहिए तो आप यूट्यूब की video पर कमेंट कीजिए, मैं बिल्कुल उसका जवाब दूंगा। लेकिन पर्सनली इस तरह के मैसेज करके परेशान करने की कोशिश ना करें। देखिए, आप लोग मेरे भाई हैं और मैं आपकी बिल्कुल मदद करूंगा, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि हर रिलेटेड video के ऊपर आप कमेंट कीजिए, मैं बिल्कुल उसका जवाब दूंगा। एक और चीज़ कि video पर किसी भी तरह के कोई गलत कमेंट्स या गाली वाले कमेंट्स या और किसी को कुछ आ, गलत भाषा का यूज़ ना करें। अगर इस तरह की कोई भी हरकत मेरे इस YouTube channel पर कोई करता है तो मैं तुरंत उसे ब्लॉक कर देता हूँ, क्योंकि देखिए मैं अपने नॉलेज को फ्री में शेयर कर रहा हूँ। तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता कि कोई भी इस तरह के मेरे चैनल पर आकर के देखिए लाइक डिसलाइक करने से कुछ नहीं होता है, चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें उससे भी कुछ नहीं होता है। लेकिन देखिए आप मेरे चैनल पर आइए, हम मुझे सब्सक्राइबर से या ऐसा कुछ नहीं है कि आप सब्सक्राइब करेंगे तो ही मैं इस तरह के, मुझे इस चीज़ का लालच बिल्कुल भी नहीं है। मैं बस एक नॉलेज शेयर करके और इस मोबाइल रिपेयरिंग के फील्ड में काम करने वाले बंदों की मदद करने की सोच के साथ इस काम को करता हूँ। तो ऐसा कोई बंदा जो किसी भी तरह के कोई गलत कमेंट करता है तो उसको ब्लॉक करने में मैं बिल्कुल भी देरी नहीं करूँगा, और इससे आपका ही नुकसान होना है, मेरा कोई नुकसान नहीं होना है। कोई वीडियो पर देखिए डिसलाइक करना बहुत आसान होता है, सिर्फ एक क्लिक करना होता है, लेकिन किसी वीडियो को बनाने के लिए, एक पाँच मिनट की वीडियो को बनाने के लिए भी कभी-कभार पंद्रह से बीस दिन की या महीनों की मेहनत होती है। तो इस चीज़ का आप बिल्कुल ध्यान रखें। और लाइक डिसलाइक करने से वीडियो पर कुछ नहीं होता। देखिए ये तो लाइक करना लाइक करना आपका गुस्सा होता है, वो बिल्कुल जायज़ है और वो आपके ऊपर है और आप बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन एक छोटी सी वीडियो बनाने के लिए, जैसा कि मैंने अभी कहा कि एक पाँच मिनट की वीडियो बनाने के लिए कभी कभार पचास दिन तक की मेहनत होती है। तो इस चीज़ में ध्यान रख करके आप वीडियो देखिए, सब चैनल सब्सक्राइब ना करें, लाइक डिसलाइक ना करें, लेकिन मैं एक अच्छी सोच के साथ कुछ वीडियो प्रोड्यूस करता हूँ। इस चीज़ को ध्यान में रखें और उससे नॉलेज लेके जाइए, बिल्कुल सीखिए उससे, उस चीज़ के लिए ही मैं वीडियो बनाता हूँ। और एक बार फिर से मैं इस video को ख़त्म करने से पहले आपको कहना चाहूँगा कि इस hardware कोर्स में मैं आपसे किसी भी तरह की कोई फ़ीस नहीं ले रहा हूँ, लेकिन आप चाहें तो हमारे इस YouTube channel को कुछ भी अपनी मर्ज़ी से एक सपोर्ट मनी आप एक रुपये से लेकर के आपकी इच्छा जितनी आप देना चाहें वो देख सकते हैं। और मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है वही मेरा वॉलेट नंबर है, उसी के ऊपर फ़ोन पे, गूगल पे, भीम यूपीआई, पेटीएम और जितने भी जो अमेज़न पे जितने भी जो वॉलेट है, एक ही नंबर के ऊपर सारे वॉलेट्स अवेलेबल हैं। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से एक रुपये से लेकर के अपनी इच्छा से जितने भी आप, आपको ऐसा लगे कि जितना नॉलेज मिला आप उतने पैसे दे सकते हो, और आप नहीं भी देंगे तो मैं आपसे कोई पैसे नहीं मांग रहा हूँ। लेकिन क्योंकि मैं और भी लोगों की मदद करने का मन रखता हूँ, अगर इस तरह से हमारे चैनल को आप लोगों का सपोर्ट मिलता है तो हम और भी लोगों तक अपनी मदद को पहुँचा पाएंगे। और जैसा कि मैंने अभी इस video के स्टार्टिंग में कहा था कि मैं कम से कम दस स्टूडेंट को साल में फ्री में सिखाता हूँ, उन लोगों को जिनके पास पैसे नहीं होते सीखने के, या जो परिस्थितियों के हिसाब से या उनकी पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से नहीं सीख पाते। तो ये एक मेरी तरफ से उन लोगों के लिए हेल्प है कि वो सीखे। तो ऐसे ही आप चाहें तो हमारे इस YouTube channel की सपोर्ट कर सकते हैं, और आपके सपोर्ट से हो सकता है शायद किसी और मोबाइल रिपेयरिंग के काम करने वाला बंदा जो अभी तक नहीं सीख पा रहा उसकी मदद हो जाए। तो इस सोच के साथ आप सपोर्ट कर सकते हैं, और आप नहीं भी करेंगे तो भी तो मैं वीडियो फिर भी बनाता रहूँगा। और देखिए इस video को को ख़त्म करने से पहले मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा। इस video पर मैं आप लोगों के कमेंट्स को बिल्कुल ध्यान में रखूँगा कि आप इस hardware के लेसन्स के बारे में क्या सोचते हैं और क्या कहना चाहते हैं। आपके कमेंट्स का मैं बिल्कुल इंतज़ार करूँगा, तो इस video पर कमेंट्स ज़रूर कीजिए और मैं आप लोगों के कमेंट्स से मुझे पता चलेगा कि hardware का कोर्स को लेकर के आप लोगों के अंदर आ, मतलब आप क्या सोचते थे कि मैं hardware के video कैसे बनाऊंगा, कब बनाऊंगा या किस तरह से बनाऊंगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। लेकिन ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि जैसा मैंने ईएमएमसी की video से आप लोगों को सिखाया ही है, उससे दस गुना ज़्यादा मैं आपको इस hardware की video की सीरीज़ में सिखाऊंगा। और video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह की नॉलेजेबल video हम हमारे व्यूअर्स के लिए बनाते रहते हैं। Thanks for watching.